श्री राधे राधे। भक्तों, प्रभु की सेवा, भक्ति की साधना भावमयी होती है। यदि भावमयी सेवा नहीं है तो उसमें प्रेम उत्पन्न नहीं होगा और उसमें दिव्यता नहीं आएगी। फिर वो केवल एक कर्मकांड ही रह जाएगा, वो भक्ति नहीं हो पाएगा। और फिर उससे न शांति मिलेगी, न अशांति का नाश होगा। गीता जी के दूसरे अध्याय में प्रभु ने स्वयं कहा है, नास्ति बुद्धि अयुक्तस्य न चायुक्तस्य भावना, न चाभावयत शांति शांति से अशांतस्य कुतः सुखम। जो अशांत है उसको सुख कहाँ से मिल सकता है? आज इसके अंदर पवित्र प्रीति वाली भावना नहीं है, उसको शांति कहाँ से मिल सकती है? और ये उसी के साथ घटित होता है, अर्थात भावना युक्त शांति जो जुड़ गया है मन से। नास्ति बुद्धि अयुक्तस्य, सद्बुद्धि का जागरण उसी के अंदर होता है जो युक्त है, अर्थात प्रभु से जुड़ा है, वही भाव भरी सेवा करता है, जिसको भक्त लोग लाड़ भरी सेवा बोलते हैं, प्यार भरी सेवा। और उषा माता जिनका चरित्र आप श्रवण कर रहे हैं, वो एक बहुत भरी भाव भरी सेवा करती थी और श्री vrindavan धाम में आई हैं। संतोष माता के द्वारा सब दर्शन उनको प्राप्त हो रहा है मंदिरों का। और उन्होंने देखा श्री vrindavan धाम में श्री राधा दामोदर मंदिर, श्याम सुंदर मंदिर, इन सब में बड़ी प्यार भरी, भाव भरी, लाड़ भरी सेवा हो रही है। ये दर्शन करके आनंद से भर गई वो। कल आप श्रवण कर रहे थे कि उन्होंने गोपाल भट्ट महाराज जी, जो महाप्रभु चैतन्य जी के शिष्य थे, उनके सेव्य श्री राधा रमन जी, जो पहले एक शालिग्राम थे और प्रेम की अधिकता के कारण सेवा ग्रहण करने के लिए जो अपनी छवि को प्रकट किए थे। आज भी विराजमान है राधा रमन जी, छोटे से ठाकुर हैं, शालिग्राम से प्रकट हुए और मंदिर विशाल है। वो दर्शन किया जब उषा जी ने तो उनका हृदय आनंद से भर गया। और इसके बाद भक्तों श्री हित हरिवंश जी के लाडले श्री राधा वल्लभ लाल जी जैसे प्रतीक्षा कर रहे थे कि उषा कब आवें, कब इनका मन चुराएं। और इतनी सरस वृष्टि, उषा जी को भाव संवरण करना मुश्किल हो गया। उनकी आंखें मुदती सी जा रही थी। राधा वल्लभ जी का दर्शन करके उषा जी की आंखें मुदती सी जा रही थी, बंद होती जा रही थी। संतोष बहन जी की पारखी नजरों ने पहचान लिया कि ये तो समाधि की दशा में पहुंच रही है। इन थोड़े से ही दिनों में उषा जी संतोष जी की पहचान में आ चुकी थी। संतोष जी के ममत्व भरे आंचल के आश्रय में प्रशंसनीय अपनी सी हो गई थी वो। उषा जी को ऐसा लगता था कि संतोष जी ने मुझे बिल्कुल अपनी बना लिया है, बहुत अपनी मानती हैं। एक दिन दोपहर को संतोष बहन जी ने अपने ठाकुर के समक्ष भोग के साथ पात्र में जल रखा। उषा जी के मन में अपने सेव्य श्री ठाकुर जी का विचार चल रहा था। विचार आया कि पता नहीं वहां अम्बाला में श्री ठाकुर जी के आगे जल रखा है या नहीं। तभी इन्हें श्री ठाकुर जी की जल पीने की ध्वनि स्पष्ट रूप से सुनाई दी। थोड़े दिन बाद ही उषा जी को अम्बाला जाना पड़ा और पूछने पर पता चला कि सचमुच ही उस दिन भोग के साथ जल रखना भूल गए थे। अब आप देखिए, भक्त को इतनी दूर से ही प्रभु बता देते हैं। उषा जी vrindavan से अम्बाला चली गई थी। पहली बार ज़्यादा दिन नहीं रुकी थी vrindavan, एक हफ्ता के आसपास रुकी थी। पर अब vrindavan से अम्बाला जाने के बाद बहुत बदलाव आ चुका था। जैसे पहले की उषा जी अम्बाला वाली अब नहीं है, अब vrindavan वाली उषा जी है। उर अंतर की आकुलता व्याकुलता का स्थान सतत सानिध्य की अतृप्ति तृप्ति ने ले लिया था। उनका रोम रोम अलौकिक दिव्य आभा को झलकाता, उन्हें और आकर्षक बना गया था।
यद्यपि इसके पूर्व भी वो दिन रात ठाकुर जी की सेवा करती थी, माधुर्य भाव में रहती थी, पर श्री धाम ने सुरस सिंचन कर उनके भावों को और पुष्ट कर दिया था। लगभग चार महीने अम्बाला में रह करके उषा जी सब कर्तव्यों का निर्वाह करती हुई अंतरतम में राग सिक्त थी, अर्थात कन्हैया के प्रेम के राग में रंगी हुई थी। हाँ, वही सरस विकलता, विकल सरसता का रहस्य दर्शाती उनकी भाव निमग्नता। श्री धाम का आकर्षण जल्द ही उनको vrindavan वापस ले आया और फिर वो जीवन के अंतिम सांस तक ब्रज में ही रही। जाती भी थी कहीं तो बस ब्रज के अंदर, ब्रज के बाहर नहीं जाती थी। और अब तो ब्रज के कई दर्शनों के बाद केवल vrindavan की हो गई थी। vrindavan आने के समय इनके सेव्य श्री ठाकुर जी भी साथ में vrindavan आ गए। पहली बार तो अम्बाला में छोड़ के आई थी सखियों के भरोसे, लेकिन अब तो साथ में ले आई। और साथ में आए थे माँ श्यामा जी, श्रुति, पूज्य सुशीला बहन जी की छोटी बहन काकी, जिनके विषय में मैंने कल आपको बताया था, ये लोग भी साथ में आ गए। और दोनों असहाय छोटे बच्चे मनोज और नीलू, जिन्होंने अपनी माँ को खो दिया था, ये भी आ गए। माँ अर्थात उषा जी जैसी महान भगवत सखी के साथ इनका जीवन महान भक्ति में लग गया। बांके बिहारी कॉलोनी के एक अर्धनिर्मित से घर में रुकने का प्रबंध हुआ था, जहाँ कोई भी व्यवस्था नहीं थी। पानी भी दूर से भर कर लाना पड़ता था। पूज्य धर्म जी की आश्रिता रामकली मौसी जी ने प्रथम दिन भोजन की सहर्ष व्यवस्था कर दी थी। धीरे धीरे ठाकुर सेवा की समुचित व्यवस्था भी हो गई। नित्य की तरह उत्थापन, कीर्तन, पदगायन, स्नान, श्रृंगार और भोग सेवा सब नियमबद्ध होने लगा। शाम का सत्संग और रात्रि शयन कीर्तन भी क्रमबद्ध होने लगा।
और भक्तों, उन्हीं दिनों एक दिन जब उषा जी बिहारी जी के दर्शन कर मंदिर से बाहर आई तो पूज्य मनोहर दास बाबा मिल गए। ये vrindavan आते ही प्रथम दिन ही संतोष बहन जी के यहाँ बैठे मिले थे। दोनों रास्ते में बातचीत करते आए। प्रथम परिचय से ही इनकी आत्मीयता और अपनत्व में उषा जी को मातृ स्नेह मिला और ये आत्मीयता भरा संबंध vrindavan के दीर्घवास लगभग तैतीस वर्ष तक उतनी ही सुदृढ़ डोर से बंधा रहा। वह इन्हें भैया कह करके संबोधन करती थी मनोहर दास बाबा को, उषा जी भैया कहती थी। और परिकर में वे सब के भैया ही थे। सबके पूज्य बाबा वास्तव में इन सब के भैया ही थे। जितनी सखियां थी सब मनोहर बाबा को भैया कहती थी। परस्पर समादर का भाव होते हुए भी उषा जी की इनके प्रति अगाध श्रद्धा थी। महेश्वर मध्य प्रदेश के निवासी मनोहर दास जी अहिल्याबाई होलकर के राजपुरोहित के सबसे छोटे लाडले सुपुत्र थे। छोटी अवस्था में ही कीर्तन सुन करके श्री कृष्ण प्रेम की डोर से बंध करके vrindavan आ गए थे। यहाँ आकर के श्री बाल कृष्णदास जी महाराज के अनुगत्य में vrindavan वास किया। विचारों में गंभीरता लिए, मधुर रस प्रवाह, लीला चर्चा में अभिनिवेश और उषा जी के श्री ठाकुर जी के प्रति विशेष आकर्षण की झलक, उनका विशिष्ट भक्तिमय व्यक्तित्व सभी पर विशेष प्रभाव डालता। गुरु विरह में इनकी तड़प, अश्रुधारा, लाल चेहरा, तप्त वक्षस्थल ने उन दिनों सबको वियोग अवस्था की साक्षात झलक दिखाती थी। पूज्य बाबा जी उषा जी के परिकर की सभी बहनों पर अभिभावक की सी कृपा दृष्टि रखते थे। सबके प्रिय, सबके हितकारी थे। सभी जो सखियां थी उनको लगता था कि हमारे अभिभावक के रूप में हैं ये। सबके लिए प्रिय थे, सबके हितकारी भाई थे। भैया जी कहती थी सब लोग।
पूज्य उषा जी की पूर्ण शरणागत वृत्ति और करुणामय प्रभु की उन पर बरसती अपार कृपा ही थी कि हर पल अनुभूतियों की सरस वृष्टि होने लगी। एक दिन संध्या समय पूज्य संतोष बहन जी के साथ उषा जी बांके बिहारी जी के दर्शन के लिए गई। गर्मी अत्यधिक थी, इन्हें तीव्र प्यास लगी, जबकि घर से पानी पी करके निकली थी। तो संतोष जी ठाकुर दर्शन में तल्लीन थी और उषा जी इधर उधर देख रही थी कि शायद कहीं जल की व्यवस्था दिख जाए, और प्रांगण में चहुओर देख रही थी। तभी मंदिर के अंदर से पुजारी जी शरबत से भरा गिलास लेकर के आए और इन्हें दिया। तो भक्तों, संतोष जी मुस्करा दी, परिहास करती हुई बोली, इससे पहले तो कभी बिहारी जी ने इस तरह खातिर नहीं की, लो इसे पी जाओ। दोनों ने अमृत तुल्य उस द्रव्य का अर्थात उस शरबत का पान किया। ये बिहारी जी का सशक्त आश्वासन था और महाराज पूर्ण रूपेण निर्भर अर्थात ठाकुर जी की कृपा पर विश्वस्त हो गई। और बिहारी जी के इस प्यार भरे उषा जी के अंदर रीझ उत्पन्न हुई, अर्थात बिहारी जी के इस लाड़ पर उषा जी रीझ गई कि बिहारी जी ने कितनी प्रीति से मेरे ऊपर कृपा की है। मैं प्यास से परेशान थी, पानी मिलना मुश्किल था और मंदिर के अंदर से ला करके शरबत मुझे भरा गिलास में दिया। शरबत से भरा हुआ गिलास ला करके पुजारी जी बांके बिहारी मंदिर के उस समय जो आज की तरह से भीड़ तो होती नहीं थी, मंदिर के जो अंदर के पुजारी जी थे वो ला करके गिलास भरा शरबत दिए। भक्तों, ये घटनाएं प्रभु की इच्छा से घटित होती हैं और किसी को नहीं दिया था, उषा जी को दिया था। उषा जी को लगा कि और किसी को नहीं दिया, मुझको ही दिया। बिहारी जी ने जरूर मुझके मेरे ऊपर कृपा की है, प्यार भरी कृपा की है। तो रीझ गई प्रभु के भाव में, प्रेम में समर्पित हो गई।
भक्तों, जैसे उषा जी श्री ठाकुर जी पर पूर्णतया निर्भर थी, ठाकुर भी समय समय पर उन्हें आश्वासन देते थे। एक दिन उषा जी ममतामयी माँ का वात्सल्य याद कर कुछ विचलित सी हुई, असमंजस की स्थिति में थी। मन में सोचने लगी, यहाँ मेरा कौन है, कैसे वृंदावन वास हो सकेगा। ये विचार अभी मन में आया ही था कि सामने ही प्रत्यक्ष सांवर किशोर खड़े दिखलाई पड़ गए। पीताम्बर ओढ़े, बंशी को एक हाथ से थामे, दूसरे हाथ से अपने को संकेत करके बोले, दृढ़ निश्चय रखो, हर पल मैं तुम्हारे संग हूँ। ये आश्वासन इनके भरोसे को संबल प्रदान कर गया। वृंदावनवास के प्रारंभिक काल में इनकी ठाकुर सेवा पद्धति, इनका सबको समादर देते हुए भी किसी संप्रदाय से न जुड़ना बहुत से लोगों की जिज्ञासा का विषय बन गया। उनका इन पर तंज कसना भी शुरू हो गया, क्योंकि किसी संप्रदाय से जुड़ नहीं रही थी। कभी-कभी अपेक्षा और अवमानना का व्यवहार भी मिल जाता था, पर इनका धैर्य, शांत अविचलित मन, इनकी प्रीति भरी ठाकुर सेवा, निष्ठा में रत, किसी को प्रत्युत्तर देने की आवश्यकता को नकारता रहता था। कोई कुछ भी कहे, बोलना नहीं, जवाब नहीं देना। सहनशीलता की प्रतिमूर्ति उषा जी ने कुछ ही समय में अपने समकालीन संतों के हृदय में आश्रय जैसे प्रतिष्ठित स्थान प्राप्त कर लिया। थोड़े ही समय में सभी विरोध स्वतः ही समाप्त हो गए। जो लोगों के मन में था ना कि अरे तो किसी संप्रदाय को नहीं मानती, किसी की शिष्या नहीं, ये सब समाप्त हो गया। फिर सभी की समादरणीय हो गई। कन्हैया ने जब अपनी स्वीकार कर लिया भक्तों, तो फिर भटकना ही कहाँ था। उन दिनों vrindavan के भक्त समाज में डॉक्टर बांके बिहारी जी का विशिष्ट स्थान था। जाने माने ये भक्त पेशे से वकील थे। सब कुछ त्याग कर वृंदावन वास करने के लिए आ गए थे और इनके सत्संग में सभी उच्च शिक्षित भक्तगण आते थे। भक्तिमती उषा जी के आगमन ने इनमें भी उल्लास भर दिया। डॉक्टर साहब पूज्य उषा जी के गरिमामय आकर्षण व्यक्तित्व से बहुत प्रभावित हुए।
उन्होंने श्री कृष्ण भक्ति के प्रचार हेतु तो एक समिति बनाने का प्रस्ताव रखा और उषा जी को कोई उच्च पद देने की प्रस्तावना रखी। पर यशमान से दूर रहने वाली उषा जी ने बड़ी शालीनता से विनयपूर्वक अस्वीकार कर दिया और अपनी असहमति जताते हुए अपने को अलग कर लिया। निश्चय ही सबको बहुत निराशा हुई। पूज्य उषा जी अविचलित और अडिग रही। वो कहती हैं, साधु सावधान, हर पल सावधान। पर सच तो यह है कि इन्हें अपने ठाकुर सेवा संलग्नता से इतर कुछ भी भाता नहीं था। उनको लगता था समाज में प्रतिष्ठा मुझे क्यों चाहिए, मुझे तो प्रभु की सेवा चाहिए। समय भी नहीं था क्योंकि प्रभु की सेवा ही मुख्य कार्य था इनका। वृत्ति भी नहीं थी ऐसी, रुचि नहीं थी। इनकी माधुर्य भरी लाड़ भरी सेवा सबको आकर्षित करती थी, अपनत्व के घेरे में बांधती गई। इनकी जीवन शैली स्वयं ही सबके लिए प्रेरणा बन जाती थी। प्रचार प्रसार का शायद सर्वोत्तम उपकरण इनकी जीवन शैली ही था। जीवन शैली ऐसी थी कि किसी प्रकार का प्रचार करना ही नहीं पड़ता था, लोग अपने आप प्रभावित हो जाते थे। उल्लास और मधुरता से भरे दिन थे, पर कड़ी परीक्षाएं भी देनी पड़ी थी। श्री हरि के भरोसे रही उषा जी को सहज ही सब समस्याओं का समाधान मिल जाता था। सत्रह जुलाई उन्नीस सौ इकसठ की बात है भक्तों, उषा जी सुशीला बहन जी के साथ साधु बेला के आगे से जा रही थी। भक्तों, साधु बेला हरिनिकुंज चौराहे के पास में है, थोड़ा सा पोगला आश्रम की तरफ चलेंगे तो बाएं हाथ पर पहले तो बड़ा सुंदर सा मंदिर एक था जिसमें बड़े बड़े छायादार वृक्ष थे। अब वो जीर्णोद्धार हुआ है, स्वरूप बदल गया अब। तो संध्या का छुटपुट अंधेरा सा हो गया था। श्री ठाकुर चर्चा में दोनों सखियां इतनी निमग्न थी कि अनजाने में उषा जी का पांव एक सांप पर पड़ गया और लो विष का प्रभाव भी तत्काल दिखने लगा, खून बहने लगा। पांव पर सर्प के दंश के चिन्ह भी दिखलाई पड़े, पर वो विचलित नहीं हुई। कस के पट्टी बांध ली, पर किसी से कुछ नहीं कहा और दोनों सखियां नाम संकीर्तन में डूब गई। नाम महिमा और इनका प्रभु पर अटूट विश्वास, श्री हरि के हर विधान पर पूर्ण समर्पण, उसी का परिणाम परिणाम आप कह सकते हैं कि कुछ भी अप्रिय घटित नहीं हुआ। सर्पदंश से भी कोई भी अप्रिय घटना घटित नहीं हुई। हाँ, सुशीला जी जो बीच बीच में उठकर इन्हें देखती रही। भोर हुई, रवि का आगमन उनमें नए उजाले उजाला लिए उत्साह भरता हुआ आया और इनकी नित्य की भांति ठाकुर की सेवा में फिर से संलग्न कर दिया। प्रातः काल का प्रकाश इनको ठाकुर जी की सेवा में संलग्न कर गया। और आश्चर्य ये भी हुआ कि सर्पदंश के बाद उषा जी का कंधे का दर्द पूरी तरह से चला गया। कृपा का यह भी एक अनूठा स्वरूप है। कंधे में दर्द रहता था, सांप ने डस लिया, उसका तो कोई इलाज किया ही नहीं, केवल कस के पट्टी बांध ली थी बस। और महाराज सर्पदंश का विष तो पता नहीं कहाँ चला गया, नाम का आश्रय लेते हुए कीर्तन में डूबी हुई थी बस, और कोई इलाज नहीं। और कंधे का दर्द भी पूरी तरह से चला गया, जो कि बहुत दिन से था। ऐसा अद्भुत प्रभाव भगवान के नाम का दिखलाई पड़ा था। उन्हीं दिनों एक दिन पूज्य संतोष बहन जी उषा जी को इमली तला के पास ही गंगा मंदिर में रह रहे पूज्य बालकृष्ण दास जी से मिलवाने ले गई। भक्तों, गंगा मंदिर का पहले मैंने पता किया था तो मालूम हुआ कि अब वो है नहीं, जगह बिक गई। लेकिन अभी कुछ बच्चे गए थे तो उन्होंने बहुत खोज किया तो मालूम हुआ कि दूसरी गली से गंगा मंदिर में जाया जा सकता है, अर्थात अभी मंदिर है। वहाँ नवनिर्माण बहुत से हो गए हैं, इसलिए वो बाहर से दिखता नहीं, लेकिन गंगा मंदिर विराजमान है। वो बहुत प्राचीन है वो जगह जहाँ बालकृष्ण दास जी महाराज रहते थे उस समय। तो गंगा मंदिर में बालकृष्ण दास जी से मिलाने के लिए संतोष बहन जी उषा जी को लेके गई। तीसरी मंजिल पर एक छोटे से कमरे में रह रहे महाराज जी, अद्भुत भाव तो भावातीत दशा थी उनकी। अलौकिक संसार में विचरती उनकी अर्धमुदी दृष्टि, भावभंगिमाएं, बाह्य संसार में उनकी कोई सुध नहीं थी।
अब आप समझ लीजिए, बालकृष्ण दास जी जो थे उनके शिष्य थे घनश्याम ठाकुर, जिनकी चरितावली चालीस भागों में सुना चुका हूँ। और बालकृष्ण दास जी को radha baba भी बहुत मानते थे। तो बाह्य संसार में उनकी कोई सुध नहीं थी, ऐसे भगवान की मस्ती में रहते थे। सुखद पर अचंभित करने वाली उनकी वो रसमयी स्थिति थी। रस साम्राज्य की गहराइयों का आता पता दर्शाती उनके हृदय पर सदा के लिए अंकित हो जाने वाली झलक। उषा जी ने दर्शन किया तो भाव विभोर हो गई कि ये कोई उच्च कोट के महापुरुष हैं। और जब वो अपने आवास पर वापस आई उषा जी, तो माँ श्यामा और परिकर की अन्य बहनों को महाराज श्री अर्थात बालकृष्ण दास जी महाराज की विलक्षण स्थिति का वर्णन करके उषा जी खुद भी उसमें उस भाव में डूबने लगी। उस प्रथम मुलाकात में यद्यपि महाराज जी से कुछ बातचीत नहीं हुई थी, लेकिन दर्शन से ही समझ लिया उन्होंने कि ये तो बहुत ऊंची अवस्था के महापुरुष हैं। महाराज श्री अपने रसमयी दशा में बेसुध बाह्य संसार से अनभिज्ञ थे, पर दो रस मर्मज्ञ उच्च कोट के संतों के हृदय तार तो अंदर अंदर जुड़ चुके थे। बालकृष्ण दास जी के चरित्र में दो भाग में सुना चुका हूँ भक्तों। उनके शिष्य घनश्याम ठाकुर का तो चरित्र विस्तार से चालीस भाग में सुनाया गया है। भक्तों, कालांतर में उनसे प्रगाढ़ आत्मीयता भरा संबंध बन गया था बालकृष्ण दास जी से उषा जी का। अक्सर श्री यमुना जी का स्नान, दर्शन, आचमन कर, करने के लिए उषा जी जब उस गली से गुजरती तो महाराज जी ऊपर से ही हाथ उठाकर उच्च स्वर से राधे श्याम ऐसे कर बुलाते थे और दोनों परिकरों में परस्पर आना जाना लगा ही रहता था। हरिचर्चा पदगान के समय सरस वृष्टि से वातावरण गुंजायमान हो जाता था। उत्सवों की झूम में तो मानो नित्य धाम की कुंजों निकुंजों का आभास होने लगता था। इस प्रकार से Usha Bahin Ji बालकृष्ण दास जी से और उनके शिष्य ठाकुर घनश्याम और भक्तों से जुड़ गईं, क्योंकि ये लोग महान भगवत प्रेमी संत भक्त थे। भगवान के कारण भगवान के भक्तों से जुड़ना कल्याणकारी होता है। गीता जी के दसवें अध्याय में प्रभु ने कहा है, बोधयंत परस्परम मच्चित्ता मद्गत प्राणा बोधयंत परस्परम कथयन्तश्च माम नित्यम तुष्यन्ति च रमन्ति च। भगवान ने भक्त का ही जैसे लक्षण बता दिया। तो अभी माता उषा जी, महान संत बालकृष्ण दास जी और उनके शिष्य समुदाय के बीच में बैठी हुई सत्संग का आनंद ले रही हैं। हम इन सब महान संतों को प्रणाम करके आज यहीं विराम दे रहे हैं। आगे का चरित्र फिर आप श्रवण करेंगे। श्री राधे राधे, जय श्री राधे।